नमस्कार, आदाब। हफ्ते की बात उर्मिलेश के साथ के इस अंक में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे दो मुद्दों की जो कि दरअसल एक ही तरह की राजनीति से जुड़े हुए हैं। पहला मुद्दा ये कि बीजेपी आरएसएस के जो संघ प्रशिक्षित लोग हैं वो सार्वजनिक क्षेत्र में बहुत गैर जिम्मेदाराना और गैर वैज्ञानिक किस्म के जो बयानबाजी कर रहे हैं, उनके दरअसल हमारे देश के लिए, हमारे समाज के लिए क्या मायने हैं। और दूसरा मुद्दा जो इस हफ्ते काफ़ी विवाद में रहा वो ये कि पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी जो कि कांग्रेस की विचारधारा से आते हैं और आरएसएस और संघ की विचारधारा के खिलाफ बहुत मुखर रहे हैं, उन्हें दरअसल आरएसएस ने ही अपने एक कार्यक्रम में आमंत्रित किया है और शायद वह जा भी रहे हैं। तो इन्हीं दो मुद्दों पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं उर्मिलेश जी। हमारे शो में बहुत बहुत स्वागत आपका। तो पहला सवाल यही कि बयानबाजी की बात करते हैं। एक राज्य के उप मुख्यमंत्री जब ये बात करते हैं कि सीता एक टेस्ट ट्यूब बेबी थी, विज्ञान के एकदम विरोध में जाके जब वो ये ऐसे बयानबाजी करते हैं तो आ, कहीं ना कहीं ये हमारे संविधान का अपमान नहीं है जिसमें ये लिखा गया है कि वैज्ञानिक सोच को बढ़ावा दिया जाना चाहिए।
मुझे बड़ी हँसी आई कि अगर ये बात किसी दूसरे धर्म का अवलंबी, धर्मावलंबी जो है, अगर वो कहता या कोई ऐसा व्यक्ति कह देता जो धार्मिक न हो, जिसके बारे में जानकारी उन लोगों को हो, तो शायद उसका मुँह नोच लेते। <laughs> उसके उसका ही इन लोगों ने आ, उसको पता नहीं क्या क्या कहते कि हमारी सीता माँ के साथ ऐसी बात क्यों कह रहा है ये आदमी। आ, और वो स्वयं कह रहे हैं कि वो सीता जो है टेस्ट ट्यूब बेबी हैं। ये बातें इतनी अवैज्ञानिक हैं कि इन पर हंसा जा सकता है। सभी दुनिया जानती है कि हमारे दुनिया में टेस्ट ट्यूब बेबी का जो वैज्ञानिक जो ईजाद एक किया गया, ये जो विधि आई सामने, वो कब आई, कहाँ से आई, कैसे आई, ये पूरी दुनिया जानती है, बच्चा बच्चा जानता है। खासकर आज जब बच्चे पढ़ते हैं स्कूलों में तब भी वो बहुत सारी चीज़ें जानते हैं। अब उस वक्त के बारे में पहली चीज़ तो आ, कितना मिथक कितना यथार्थ है वो सारी कहानियाँ, लेकिन अगर थोड़ी देर के लिए हम मान भी लें कि चलो जो खंड काव्य में, महाकाव्य में या कविता में जो लिखा गया है वही सच है, तो भी इस तरह की बात उस ज़माने के लिए करना कुछ वैसा ही है जैसे पुष्पक विमान को आ, उस वक्त बताना या महाभारत काल में इंटरनेट की उपस्थिति बता देना। किसी ने कहा कि साहब हमारा आई थिंक ये त्रिपुरा के जो नए नए मुख्यमंत्री बने हैं विप्लव देव साहब, उन्होंने कहा था कि महाभारत काल में तो इंटरनेट रहा होगा, तभी तो संजय इस तरह की बात कर रहे थे कि युद्ध कहीं हो रहा था, कहीं वो बोल रहे थे। आई मीन इस तरह की चीज़ों को आ, आ, जो कविता में, काव्य में, महाकाव्य में जो चित्रित हैं, वो काल्पनिकता पर आधारित भी बहुत सारी चीज़ें उसमें हैं और उसको आप एक वैज्ञानिक ढंग से पेश कर रहे हैं, जैसे कि सचमुच उस समय आविष्कार हो चुका था पुष्पक विमान का। तो ये सब चीज़ें बहुत ही हास्यास्पद हैं। नहीं तो मुझे लगता है कि इसका एक बड़ा अर्थ ये है, एक बड़ा भारत के लिए मतलब ये है कि भारत की अंतर्राष्ट्रीय छवि खराब हो रही है। ये लोग पार्क में घूमने वाले लोग नहीं हैं, सुबह सुबह जो जो चाहे वो बोलते रहते हैं लोग। ये शासन चला रहे हैं लोग, ये संविधान की शपथ लेकर भारत की जनता के द्वारा चुनी गई सरकार का संचालन कर रहे हैं। अगर ये लोग इस तरह की बात करते हैं तो पूरी दुनिया में इसका क्या मैसेज जाता है कि भारत की सरकारें जो हैं, स्टेट्स की सरकार, सेंटर की सरकार, उसमें ऐसे लोग बैठे हैं जो अजीब अजीब बातें बोलते हैं, जो विज्ञान विरोधी होती है, इतने इनोवेशन, इतने जो इन्वेंशंस हुए हैं उनको नकारती है बात, वो मिथ को वैज्ञानिक बना बना देते हैं, वैज्ञानिकता को मिथ बना देते हैं। तो मुझे लगता है कि एक तो अंतर्राष्ट्रीय छवि भारत की खराब हो रही है और दूसरी बात कि पूरी जो एजुकेशन सिस्टम हमारे यहाँ का है, बाल जो, जो बच्चे हैं, जो युवक हैं, जो छात्र हैं, उनके ऊपर क्या इसका असर पड़ रहा है। आप सोचिए स्कूल के भी शिक्षकों पर क्या असर पड़ रहा है। मान लीजिए कल कोई बच्चा अपने क्लास टीचर से यही पूछे कि ये बात मंत्री जी कह रहे हैं, अब वो तो बिल्कुल अपनी नौकरी बचाने के लिए कुछ भी कह सकता है, क्योंकि ये बातें सिर्फ यही लोग नहीं कह रहे हैं। देखिए राज्यपाल जो त्रिपुरा के हैं वो भी अजीब अजीब बातें बोलते रहते हैं। शिवराज सिंह चौहान मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं, भाई वो तो मतलब ऐसी ऐसी बातें वो बोलते रहते हैं। कैलाश विजयवर्गीय, कितने लोगों का नाम लें, और तो और हमारे देश के जो आदरणीय प्रधानमंत्री जी हैं, तक्षशिला को कहाँ बिहार में बता देते हैं, और वो करियप्पा, थिमैया, आई मीन सबके बारे में ऐसी ऐसी चीज़ें बोलते हैं जिसका कि मतलब बहुत ही बुरा आ, आ, असर पड़ता है समाज पर, लोगों पर। करियप्पा साहब के ख़ानदान के लोगों ने प्रधानमंत्री जी के उन बयानों का हाल के दिनों में कर्नाटक के चुनाव के दौरान खंडन किया था और कहा था कि ये बहुत ही हमारे लिए दुखद बात है कि हमारे एक घर के आदरणीय व्यक्ति जो आज नहीं हैं उनके बारे में इस तरह की बात भारत का प्रधानमंत्री कह रहा है। तो ये इसका असर होता है।
एक तो पहलू है इस बात का ये कि बयानबाजी के द्वारा आप जनता में इस तरीके की विचार फैला रहे हैं, लेकिन एक दूसरा पक्ष इसका ये है कि जो हम पिछले कुछ सालों से देख रहे हैं कि संस्थागत तौर पर ये दरअसल ये विचारधारा अपनी पूरी लोगों में फैलाना चाहते हैं, जिसका एक उदाहरण है कि एनसीईआरटी की किताबों में जो परिवर्तन किए जा रहे हैं, गलत इतिहास पढ़ाया जा रहा है। तो आपको क्या लगता है कि ये जो एक डैमेज करेंगे, ये चीज़ें जो डैमेज करेंगी, ये बहुत सीमित नहीं रहेंगी, ये लॉन्ग टर्म चलेंगी। तो इस पे
आपका आपका सवाल बहुत वाजिब है और सचमुच ये केवल अपने बयानों से यही नहीं कर रहे हैं, बल्कि संस्थाओं में औपचारिक तौर पे शिक्षण में, अध्यापन में सब कुछ बदलना चाहते हैं। इसीलिए आप देख रही हैं कि विश्वविद्यालयों के पाठ्यक्रम भी विचित्र ढंग के बनाए जा रहे हैं, कई जगह नए नए सेंटर खोले जा रहे हैं, ऐसे सेंटर जो हमारी संवैधानिकता से मंजूरी नहीं मिलती जिनकी। अब आप इस्लामिक टेररिज्म पर आप अगर सेंटर खोलते हैं तो क्या आप ये समझ समझ सकते हैं कि इसका हमारे भारतीय संविधान जो सेकुलर स्टेट की बात करता है अपने प्रियम्बल में, उसको कैसे डैमेज करता है, ये आप समझ सकती हैं। हमारा संविधान जिस तरह की चीज़ें, जिस तरह के प्रावधान करता है, अगर आप उसके ठीक उलट सत्ता में आने के बाद बिहेव करते हैं तो आप न सिर्फ जनता का अपमान कर रहे हैं बल्कि संविधान का अपमान कर रहे हैं। संविधान आपको इसकी इजाज़त नहीं देता है। आप नागपुर में बैठकर चाहे जो अपनी राय बना लीजिए, लेकिन आप सत्ता में जब हैं, जब पूरी देश की जनता के लिए पाठ्यक्रम तैयार करा रहे हैं, वहां पर आपको ये चीज़ें छोड़नी पड़ेंगी, आपको संविधान के तहत काम करना पड़ेगा। तो ये एक बड़ा खतरा है, क्योंकि आप अगर पूरे भारत के मध्यकाल को आप बिल्कुल खारिज कर दीजिए, आप मुगल एम्पायर को बिल्कुल खारिज कर दीजिए, अकबर को आप खारिज कर दीजिए, आई मीन आपकी इच्छा से ये इतिहास नहीं बनता। इतिहास हमारी आपकी इच्छा से स्वतंत्र है। वो चीज़ें जो घटित हो चुकी हैं उनकी व्याख्या आपकी अलग हो सकती है, हमारी अलग हो सकती है, लेकिन आप ये नहीं कह सकती है कि वो चीज़ें घटित ही नहीं हुई थी। तो ये एक बड़ा खतरा है। इसलिए मुझे लगता है कि देश के जो बड़े शिक्षा शास्त्री हैं आज वो भी इस पर रिएक्ट कर रहे हैं। खासकर आपने एनसीईआरटी की जिन किताबों का हवाला दिया उनके बारे में भी रिएक्ट कर रहे हैं कि ये बहुत ही अनर्थ हो रहा है और इससे हमारे जनरेशन्स पर असर पड़ेगा, हमारे इतिहास बोध पर असर पड़ेगा।
तो अब दूसरे मुद्दे पर आते हैं, Pranab Mukherjee, जिन्हें आरएसएस ने अपने एक औपचारिक कार्यक्रम में बुलाया है। और Pranab Mukherjee हमेशा से आरएसएस के खिलाफ काफ़ी बोलते रहे हैं, उनकी विचारधारा के खिलाफ काफ़ी बोलते रहे हैं। तो आपको क्या लगता है कि इसके क्या मायने हैं, किस इसके पीछे क्या वजह रही हो, सक, हो सकती है कि उनको बुलाया जा रहा है?
देखिए, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ आ, बहुत पहले से इस तरह का जो उनका आयोजन होता है, बहुत ही महत्वपूर्ण आयोजन ये है उनके लिए, आ, और इसमें वो बाहर से कुछ लोगों को बुलाते रहते हैं। लेकिन शायद पहली दफ़ा उन्होंने इतना बड़ा आदमी जो इतने बड़े पद पर रहा हो, भारतीय जो राष्ट्र है, राज्य है, उसके सर्वोच्च जो पद है राष्ट्रपति, उस पद पर आसीन रहा हो, ऐसे व्यक्ति को उन्होंने पहली बार हासिल किया है वहाँ जाने के लिए। तो ये बड़ी घटना है, महत्वपूर्ण घटना है और जाहिर है आरएसएस के लिए महत्वपूर्ण है और राष्ट्रपति, पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी साहब के लिए भी, जो आ, मुझे याद है कि अभी हाल ही में एक कुछ वर्ष पहले की बात है जब वो राष्ट्रपति अभी नहीं थे और पार्टी में एक्टिव थे, तो उन्होंने सम्मेलन जो हुआ था कांग्रेस का प्लेनरी सेशन, उसमें भी आरएसएस पर काफ़ी उन्होंने बोला था और समय समय पर बोलते रहे हैं। राष्ट्रपति के रूप में भी एक बार उन्होंने हवाला दिए बगैर किसी संगठन का उन्होंने सांप्रदायिक उपद्रव पर उन्होंने भाषण किया था। लेकिन साथ साथ उन्होंने राष्ट्रपति के रूप में आरएसएस के जो चीफ हैं उनको राष्ट्रपति भवन आमंत्रित भी किया था कई बार, और उसमें एक बार तो बाकायदे भोज पर आमंत्रित किया था बहुत ही सम्मान के साथ। अगर राष्ट्रपति किसी को भोज पर आमंत्रित करता है तो बड़ी बात है। देखिए, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ एक बड़ा ऑर्गेनाइजेशन है, ये मैं भी मानता हूँ। वो अपने को सांस्कृतिक कहते हैं, लेकिन हम तो मानते हैं कि वो राजनीतिक संगठन है और बाकायदे भारत की जो सत्ता संरचना आज है और उस पर जो आसीन भारतीय जनता पार्टी है उसको चलाने वाली शक्ति है आरएसएस। तो वो I mean अपने को सांस्कृतिक कह लें, लेकिन वो कुल मिलाकर बहुत ही राजनीतिक लोग हैं और उन्हीं के प्रशिक्षित लोग आज सत्ता को चला रहे हैं। हम उसको इग्नोर नहीं कर सकते। लेकिन यह भी सच है कि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ भारत में जितनी और राष्ट्रीय पार्टियाँ हैं या पॉलिटिकल फोर्सेज हैं, उनसे कई मामलों में जुदा है, कई मामलों में अलग है। जैसे यह एक ऐसी राजनीतिक शक्ति है जो भारत को, जब आज़ाद भारत हुआ 1947 में, तो ये 1925 से ही एक्टिव थे, तो ये लोग भारत को शुरू से ही चाहते थे कि वो अतीत की तरफ लौटे भारत। दूसरे जो लोग थे, कांग्रेस हों, सोशलिस्ट हों, कम्युनिस्ट हों, आप जिसको भी ले लीजिए, ये लोग आपस में डिफरेंस इनके रहे होंगे बहुत सारे इश्यूज पर, आर्थिक इश्यूज पर, फॉरेन पॉलिसी पर, पॉलिटिकल इश्यूज पर, लेकिन ये लगभग सभी लोग चाहते थे कि उन्नीस सौ सैंतालीस में अगर भारत आज़ाद हुआ है तो भारत अब इससे आगे जाए। ये महज संजोग नहीं है कि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के चीफ Mohan Bhagwat जी, जिनके बुलावे पर प्रणब मुखर्जी जी जा रहे हैं, उन्होंने अभी कुछ ही महीने पहले ये एक बयान दिया, बहुत महत्वपूर्ण बयान, कि भारत की शिक्षा प्रणाली को बदलने की जरूरत है, और जाहिर है उनकी सरकार है, वो तो बदलने की कोशिश करेंगे। लेकिन उन्होंने जो अगला वाक्य कहा वो बड़ा दिलचस्प था। उन्होंने कहा कि भारत की शिक्षा प्रणाली को गुरुकुल प्रणाली बनना पड़ेगा। अब हम सब जानते हैं कि गुरुकुल प्रणाली कब थी और उस समय शिक्षा किनको मिलती थी। समाज का जो बहुसंख्यक तबका है उसको शिक्षा का अधिकार नहीं था। यहां तक कि श्लोक अगर उसके कानों में पड़ जाएं, मंत्र पड़ जाएं, आवाज केवल उसकी आ जाए वेदों की, तो कानों में पिघला हुआ शीशा डालने का प्रबंध था, प्रावधान था उस उन दिनों। जो संगठन इस तरह की बात कर रहा है गुरुकुल प्रणाली की तरफ शिक्षा को ले जाने की, वो प्रयोगशालाओं से हटाकर, विज्ञान से हटाकर, समाजशास्त्र से हटाकर, दुनिया भर में जो प्रगति हुई है उससे काटकर आप कल्पना कीजिए कि भारत के समाज को वो कैसा बनाना चाहता है। तो प्रणब मुखर्जी जी इस संगठन के बुलावे पर जा रहे हैं, पहली बात। दूसरी बात कि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ एक सामान्य संगठन नहीं है, वह भारत के संविधान का एक तरह से निषेध है, इसलिए कि उसका जो एजेंडा है, उसका जो स्वप्न है, वो भारत को हिंदू राष्ट्र बनाना। तो आप ऐसे संगठन के ना आमंत्रण पर जा रहे हैं भारत के राष्ट्रपति जो रह चुके हैं प्रणब दा। तीसरी बात जो बहुत महत्वपूर्ण है, जो मैं समझता हूं कि इस समय डिबेट में भी चल रहा है <clears throat> कि भाई आ, इसमें क्या बुराई है अगर वो संवाद एक शुरू करते हैं प्रणव प्रणवदा वहां जाकर, डायलॉग। अब कई लोगों ने लिखा है अखबारों में, जो खासकर आरएसएस के सिंपथाइजर हैं या समर्थक हैं या जो बीच की बात कर रहे हैं, कुछ कांग्रेसी भी उसमें हैं। क्योंकि मैं देखिए पहले भी कहता रहा हूं कि कांग्रेस पार्टी में हमेशा से बीजेपी और जनसंघ की विचारधारा हमेशा शामिल रही है। जो आरएसएस के थॉट्स हैं उसके अवशेष कांग्रेस के इतिहास में अगर आप खोजिए तो हमेशा इतिहास में कांग्रेस के अंदर एक धारा रही है। वो चाहे मदन मोहन मालवीय के रूप में रही हो, चाहे गोविंद बल्लभ पंत के रूप में रही हो, चाहे खेर साहब के, मैंने बहुत सारे लोग, एक दो नहीं, मैं आपको दर्जन नाम ले सकता हूं इस बारे में। तो ये लोग जो कह रहे हैं कि नहीं आरएसएस में जाकर के संवाद बढ़ेगा, देखिए गांधी जी भी कई बार वो लोग कोट भी करते हैं आरएसएस के लोग कि भाई ये पहली बार तो नहीं, गांधी जी हमारे यहाँ आए थे। वो नेहरू को छोड़कर बताते हैं कि बहुत सारे कांग्रेस के नेता आए थे, बात सही है। वहाँ जयप्रकाश नारायण भी गए थे उनके शिविर में किसी। गांधी जी जहाँ गए थे कैंप में, संभवतः ये उन्नीस सौ चौंतीस, पैंतीस, छत्तीस के आसपास की बात है। आ, प्यारे लाल जो उनके सचिव थे, आप सब जानते हैं, उन्होंने अपने संस्मरणों में लिखा है और वो बहुत दिलचस्प है। गांधी जी के बारे में आरएसएस प्रचारित करता है कि उन्होंने हमारे अनुशासन की तारीफ की थी, लेकिन प्यारे लाल जी आ, उन्होंने जो लिखा है द लास्ट फेज अपनी पुस्तक में, उन्होंने लिखा है कि किसी ने कहा गांधी जी से कि बापू आपने तो आरएसएस में शिविर में जाकर उनके अनुशासन की तारीफ की थी, तो उनके अंदर अनुशासन तो है। बापू ने घूम कर कहा अनुशासन तो हिटलर और नाजियों के यहाँ भी दिखता है। तो एक तरह से मैं तो ये मानता हूं कि गांधी जी अगर वहां गए तो एक तरह से उन्होंने प्रायश्चित भी उसका किया। वो गए तब जब भारत आज़ादी की लड़ाई लड़ रहा था। आज जब प्रणवदा जा रहे हैं तो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ सरकार और सत्ता संरचना के शीर्ष पर है, वो रिमोट कंट्रोल उसका है सरकार के पास और सरकार चलाने वाली पार्टी के पास। आज हमारे देश में सत्ता और उसमें शामिल शक्तियों द्वारा एक विद्वेष फैलाया जा रहा है। आज टकराव की स्थिति है, जोड़ने के बजाय लोगों को तोड़ा जा रहा है। जिस तरह के हालात हैं आर्थिक संरचना की, हमारे पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स को डिस्ट्रॉय किया जा रहा है, उनको बेचा जा रहा है ऑन पॉन दाम पर। तो आरएसएस उस वक्त की और आज दोनों का फर्क है टाइम और स्पेस का। अब जैसे ये नारा लगाते हैं ज्ञानशील एकता, इनके जो संगठन है, बहुत सारे संगठन इनके ज्ञानशील एकता, लेकिन आप देखिए तो ये अज्ञान विद्वेष और विखंडन में विश्वास करते हैं।
ज्ञान की जगह अज्ञान और शील की जगह विद्वेष और एकता की जगह विखंडन। ये ये अगर देखा जाए प्रैक्टिस में तो यही रहा है। और सवाल यह है कि आप कहते हैं कि आपके पास एक स्वप्न है हिंदू राष्ट्र का, उस हिंदू राष्ट्र कैसा राष्ट्र है? आपके पूरे संगठन में जितने अब तक चीफ बने हैं, जितने 1925 से आज तक, जिसको ये लोग सरसंघ चालक कहते हैं, उसमें दलित, ओबीसी, माइनॉरिटीज, ट्राइबल्स, किसी भी समाज का कोई भी व्यक्ति नहीं है। सिर्फ और सिर्फ एक ही वर्ण के लोग हैं, एक ही वर्ण या एक एक्सेप्शन है, वो भी ज़ाहिर है अपर अपर कास्ट के ही हैं। तो ये क्या बताता है? आपकी पूरी जो नियंत्रण करने वाली बॉडी है उसमें भी एक ही कम्युनिटी के लोग हैं जो उनकी टॉप बॉडी है। ये बताता है कि आप इंक्लूसिव नहीं हैं। आप एकता की बात कैसे कर सकते हैं? आप इस राष्ट्र को जोड़ने वाली शक्ति कैसे हो सकते हैं? क्या इस राष्ट्र को जोड़ने वाली शक्ति इतनी एक्सक्लूसिव होगी? इत, बिल्कुल इंक्लूसिव नहीं बनने की कोशिश करेगी? इतने वर्षों के दौरान 1925 से आप हैं। तो मुझे लगता है कि आ, कुल मिलाकर आज के दौर में इनका मकसद भारत को एक ऐसे मुल्क में तब्दील करना है जहां कारपोरेट और इनका जो कथित हिंदुत्व है, जिसको मैं मनुवाद कहता हूं, एक तरह का मनुवादी सोच, इसका एक घालमेल हो। इसीलिए आज की बात नहीं, मैं उस समय छात्र था, मुझे अच्छी तरह याद है संजय गांधी ने एक बार कहा था, इंदिरा जी के सुपुत्र जो बाद में जिनका निधन हो गया एक एक्सीडेंट में, उन्होंने एक बड़ी दिलचस्प बात उस समय कही। इंदिरा जी पब्लिक सेक्टर की समर्थक मानी जाती थी। उन्होंने कहा कि साहब, भारत को प्रगति के लिए ज़रूरत है कि पब्लिक सेक्टर का रोल कम किया जाए और निजी क्षेत्रों को आगे बढ़ाया जाए। आप आश्चर्यचकित हो जाएंगी, किसी और पार्टी ने कोई रिएक्ट करे, इसके पहले आरएसएस ने उसके उनके बयान का, संजय गांधी के इस बयान का स्वागत किया था। तो कैसे ये कारपोरेट समर्थक शुरू से हैं, निजी पूंजी का विस्तार चाहते हैं, सार्वजनिक क्षेत्र का क्षय चाहते हैं, ये शुरू से इनकी वो रही है। तो मुझे लगता है कि इस तरह के संगठन के साथ आप अगर डायलॉग करते हैं, सवाल यह है कि उस डायलॉग का मुद्दा क्या होगा, उस डायलॉग का लेवल क्या होगा। ये आरएसएस एक ऐसा संगठन है जिसे दो दो बार बैन किया गया है इस देश में, और एक बार बैन किया क्यों गया था? राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की नृशंस हत्या के बाद किया गया था। और जिनको आरएसएस अपने साथ बड़ा जोड़ने की कोशिश करती है, सरदार पटेल उस समय गृह मंत्री थे, उन्होंने बैन किया था, उनके आदेश पर बैन हुआ था। और सरदार पटेल ने आरएसएस के बारे में जो उस वक्त बातें कही थी वो इतिहास में दर्ज हैं। तो मुझे लगता है कि एक ऐसा संगठन जिससे संवाद की जो बात कर रहे हैं लोग कि आप संवाद करेंगे वो बदल जाएगा, मुझे लगता है ये आई मीन ये ख्याली पुलाव पकाने जैसी बात है। आज ज़रूरत इस बात की है कि समाज में जो इन चीज़ों से प्रभावित लोग हैं उनके दिमाग को बदला जाए, न कि जो लोगों के दिमाग को खराब कर रहे हैं, जो लोगों के दिमाग में जहर भर रहे हैं, आप उनसे डायलॉग करने की केवल बात कर रहे हैं। डायलॉग करने के लिए इस देश की जनता है, समाज है, उसके तबके हैं, ये मेरा कहना है।
तो एक आखिरी सवाल इन सारी चीज़ों से जुड़ा हुआ कि ये बयानबाजी या फिर किसी व्यक्ति को अपने यहाँ आमंत्रित करना, जो जाहिर सी बात है कि वो भी जानते होंगे इससे विवाद उठेगा। अब 2019 के आम चुनाव बहुत करीब हैं, कुछ महीने रह गए हैं उसके लिए, और देश में चाहे आप गरीबी की बात कर लीजिए, भुखमरी की बात कर लीजिए या फिर रोज़गार की बात कर लीजिए, इन सभी पहलुओं पर हमारी स्थिति इस वक्त बहुत ख़राब है। सरकार को जब आप चार साल सत्ता में रहे हैं और आपको दरअसल अब आपको जवाब देना है जनता को कि आपने किया क्या, आपने जो वायदे किए थे उनका आपने किया क्या, वो सारी चीज़ों को कहीं ना कहीं ठंडे बस्ते में डालने के लिए आपको लगता है कि ये सारी चीज़ों को सामने लाया जा रहा है?
हाँ, ये कोशिश हो सकती है। ये जो ये जो एक आई मीन इनका कदम है, हो सकता है कि जो आ, उनको लगता है कि कि आरएसएस और बीजेपी इस मामले में बड़े चतुर हैं कि वो कैसे आ, जो समाज में बड़े सवाल उभर रहे हैं उनसे ध्यान हटाने के लिए लोगों का वो समय समय पर आ, ये खेल करते रहते हैं। ये अभी चुनाव भी हार रहे हैं कई जगह बाई इलेक्शंस में, तो इससे ध्यान हटाने के लिए भी ये ये एक कदम हो सकता है। लेकिन ये आ, मुझे लगता है कि इससे भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट बात ये लग रही है कि आरएसएस और बीजेपी की कोशिश यह भी है कि कांग्रेस पार्टी को एक तरह से उसमें उसमें दलबंदियां पैदा करना। अभी इसी मुद्दे पर लेकर आप देखिए बहुत सारे लोग अलग अलग ढंग की बातें कर रहे हैं। अभी मैं एक अखबार में देख रहा था, एक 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 बड़े कारपोरेट हाउस का थिंक टैंक है, उसमें काम करने वाले एक बड़े पदाधिकारी हैं जो पहले एनडीए सरकारों के दौरान पदाधिकारी भी रहे हैं प्रधानमंत्री कार्यालय में। वो ये लिख रहे हैं कि कांग्रेस अध्यक्ष को जो लेफ्टिस्ट लोगों की जो आइडियोलॉजी है उससे इन्फ्लुएंस होकर के आरएसएस और प्रणब मुखर्जी साहब के डायलॉग के बीच में नहीं आना चाहिए, उनको उनको इसे अप्रिसिएट करना चाहिए। अब मुझे लगता है कि आ, इसमें न तो लेफ्ट की बात है न तो राइट की बात है, इसमें सवाल इस यह है कि आखिर ये कैसा डायलॉग है, इसका क्या मतलब है। जैसे हमने आपसे पहले बहुत सारी चीज़ें कही हैं, तो ये आरएसएस बीजेपी की कोशिश हो सकती है कि इससे लाभ उठाया जाए। बंगाल का मसला है, बंगाल में भी चुनाव होना है, केंद्र आई मीन 2019 का चुनाव है, इस सभी कॉन्टेक्स्ट में रखकर आरएसएस, देखिए आरएसएस सोच समझ कर काम करता है, वो खुराफात भी करता है तो उस योजना बनाता है। अभी एक बहुत दिलचस्प बयान मैंने देखा आरएसएस के चीफ का, वो उन्होंने कुछ दिन पहले मुजफ्फरपुर बिहार में है, वहाँ बिहार पर इस समय ये लोग काफ़ी ध्यान दे रहे हैं, फिर भी चुनाव हार रहे हैं, अभी बाई इलेक्शन हारे हैं। वहाँ जब ये गए, दस दिनों का उनका टूर था संभवतः, एक सप्ताह या दस दिन का। आरएसएस चीफ ने एक बड़ी दिलचस्प बात वहाँ कही। उन्होंने कहा कि भारत की सेना को वॉर के लिए तैयार होने में आ, महीने लग जाते हैं, लेकिन हम तो तीन चार दिन में तैयार कर लेते हैं अपने लोगों को, और कभी भी हम किसी भी तरह के युद्ध की स्थिति के लिए भी तैयार रहते हैं। आई मीन इस तरह की बात करना आरएसएस चीफ का, उनके एग्जैक्ट लाइन बाय लाइन मैं नहीं बता पा रहा हूं, लेकिन उनका कहने का मतलब यही था कि हम वार लाइक सिचुएशन में भी हम अपने लोगों को तीन चार दिन में, पाँच छः दिन में तैयार कर लेते हैं, ये हमारा अनुशासन है। वो अपने अनुशासन पर केंद्रित कर रहे थे। तो आरएसएस इतना सोच कर काम करता है, अब आप कल्पना कीजिए उनके दिमाग में क्या है। तो एक अजीब तरह का संगठन। अब वो कहते हैं कि हम सेवा करते हैं, अभी हाल में उन्होंने कहा कि हम तो आ, सेवा भाव से काम करते हैं। भाई आप ट्राइबल इलाकों में सेवा करते हैं, लेकिन वहाँ उड़ीसा में हमने देखा है कि बजरंग दल के लोगों ने कैसे ईसाई मिशनरी जब वहाँ काम कर रहे थे उसमें आपने बच्चों तक की हत्या कर दी, आप उस बुज़ुर्ग आदमी की हत्या कर दी जो वहाँ काम कर रहे थे। और कई ऐसी जगहों को देखा गया है जहाँ अगर ट्राइबल्स आपकी बात नहीं मान रहे हैं, खासकर छत्तीसगढ़ में, गुजरात का ज़िला है डांग्स, डांग्स में कम्युनल राइट्स हुए हैं भारी संख्या माने, और काफ़ी दिन तक चले हैं। उन उन जगहों पर भी आपका सेवा भाव जो है टकराव और विद्वेष फैलाता है। तो ये समझ में नहीं आता। दूसरे लोग भी सेवा करते हैं। आप नेपाल में भूकंप जब आया, वहाँ तबाही हुई, वहाँ भी ये लोग पहुँचे थे, सुना है, कोई बता रहा था, कुछ इस तरह के संगठन पहुँचे, वहाँ क्या स्थिति हुई, वहाँ भी लोग बहुत ही दुखी इनसे हुए। तो मुझे लगता है कि इस तरह का जो इनका पूरा का पूरा जो आ, आ, ये विचार जो इनका पूरा का पूरा है वो एक ढकोसला है। और आ, ये आ, कुल मिलाकर आ, इस वक्त एक कन्फ्यूज़न क्रिएट करने के लिए मुझे लगता है कि इस तरह की चीज़ें कर रहे हैं।
हमारे साथ अपने विचार साझा करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका। न्यूज़ क्लिक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।